गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड। कैसे हैं दोस्तों आप लोग, क्या हाल चाल है सभी लोगों का? हाल चाल बताइए थोड़ा सा, सही है आप लोग? अंकिता जोहार, health is everything is good, health भाई जी hi. Randhir good evening, Ravi Sanatani आप सभी को शुभ संध्या। Tarannum good evening, Randhir where is Sandhya bro? Sandhya sister लिखना चाहिए, संध्या ब्रो नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। ममाज गर्ल्स पीयू गुड इवनिंग, रवि सनातनी सब कोई सही है? चलो भैया। संगम गुड इवनिंग, राम राम भाई, Ravi bro but you was okay, कोई बात नहीं है ना। दिव्या, नूरी, रोशनी, अंकिता, धीरज, रवि, रोशनी, रिंकी सभी लोग आ गए। चलिए ठीक है। नंदनी तिवारी जी स्वागत है आपका तिवारी जी, ठीक है। कोमल कुमारी, एलोन गर्ल्स, सभी लोगों का स्वागत है। चलिए तो चलिए हम लोग यहाँ से एक नए सेशन की ओर चलते हैं, एक नए सेशन की ओर चलते हैं जो कि झारखंड स्पेशल का सेशन हुआ करता है। और आज हम लोग देखने वाले झारखंड के कुछ लेखक को देखेंगे और लेखक के साथ साथ उनकी क्या रचनाएं हैं उसको भी देख लेंगे, ठीक है। <laughs> कास्टिज्म पूरी दुनिया कर रही है, हम क्यों ना करें। अच्छा, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। जाति न पूछिए गुरु की, पूछ लीजिए ज्ञान। सुने कि नहीं सुने? गुरु की कोई जात नहीं होती है एक्चुअली, ठीक है। देखो सभी लोग मजे लेने लग गए हैं, हर कोई मौका छोड़े इस। अरे जानते हैं, आपको बताऊं मैं, आप कभी भी कुछ भी बनना जीवन में, हालांकि अब त्याग करने की क्षमता होगी ना, त्याग करने की क्षमता होगी तभी शिक्षक बनना। शिक्षक बनने में बहुत त्याग करना पड़ता है, एक बात बता रहा हूँ मैं, है ना। कुछ शिक्षक जो ऑफलाइन क्लासेस में थे, एक हमारे मित्र, हमारे ग्रुप में एक मित्र थे, उनको क्या ये चीज़ नहीं, उनको आप नहीं जानते इसलिए बता रहे हैं, उनको ये इसकी तलब थी, उनकी एक आदत थी, स्मोकिंग की आदत थी, सीधे सीधे बता रहा हूँ, क्या दिक्कत है, स्मोकिंग की आदत थी। वो एक इस, मतलब कि एक सिगरेट पीने के लिए जब क्लासेस का गैप होता था तो कहाँ जाते थे, सोचिए कोई सुनेगा तो बोलेगा मास्टर जी क्या बता रहे हैं। वो इतनी दूर जाता था, गली गली हो कि इतनी दूर जाके बोलता था। हम बोले कि भाई इतने सारे दुकान छोड़ के आप वहाँ जा रहे हैं क्यों? तो बोलता अरे आप नहीं समझते हैं ना, कोई विद्यार्थी देख लेगा तो फिर क्या प्रभाव पड़ेगा, हम उसको अच्छी बातें बताते हैं। तो मतलब सोच लीजिए कितने, कितना कष्ट से आता है टीचर आपके लिए, अगर कुछ गलत काम करने से पहले दस बार सोचता है कि कोई मेरा विद्यार्थी देख ना ले, किसी की नज़र हम पे ना पड़ जाए। समझ रहे कि नहीं समझ रहे हैं? तो यही है। चलिए सुषमा कुमारी चौहान जी गुड इवनिंग, ये वाला टॉपिक लाने के लिए thank you, thank you Rolex, आपने आपका ही डिमांड था ना, चलिए आपने बोला और हम ले आए, ठीक है। हाँ हमको चाय की आदत है, बहुत अच्छी आदत है, बी कंटिन्यू। जी बिल्कुल बिल्कुल, समझ रहे हैं ना, बहुत सारी चीज़ों से ये करना पड़ता है। तो चलिए आज कुछ जो है ना मैप वर्क भी करेंगे। यह अड्डा 247 का ऐप अगर आप लोग डाउनलोड कर लेते हैं तो ये सारी फायदा आपको, सारे फायदा मिलने वाले हैं। स्टडी मटेरियल तो है ही, है ना, स्टडी मटेरियल तो है ही, साथ साथ में करंट अफेयर की बात हो जाती है, जॉब अलर्ट्स, डेली बेसिस पे quiz, subject wise quiz, magazines, power capsule, note articles, videos, ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप लोग सभी, लगभग सभी इंसान की होती है चाय की आदत, हाँ सबकी होनी चाहिए, इसमें गलत बात क्या है, मैं भी पीता हूँ दिन भर में, है ना, बस कोई पिलाने वाला मिलना चाहिए, है ना, अपने पैसे का चाय में टेस्ट नहीं आता एक्चुअली। क्या होता है देखिए, उलगुलान jharkhand के तहत यह है आपका jharkhand, और ये jharkhand के जो है विभिन्न जिले भी आपको सामने नजर आएंगे। एक जिला इसमें नहीं दिख रहा है, कौन पहले बताएगा कि कौन सा जिला नहीं दिख रहा है, है ना, जो पहले बताएगा उसको मेरे तरफ से कच्चा आम। आ राजा, राजा सर की क्लास आज नहीं थी, हो सकता है कल जैसी मेरी नहीं लगी थी, मुझे लगवाना पड़ा था, उसी प्रकार उनका नहीं होगा, लगवा लेंगे वो भी। धीरज भाई कोड भी याद कर लिए हैं, हाँ बिल्कुल कोड भी याद कर लिए, बहुत सही, आप लोग भी याद कर लीजिए। वाई एट जीरो टू, कोई भी courses Bihar, Jharkhand, UP, Bengal, USA, New York, कहीं का भी कोई क्लास का कोर्स लेना है तो वाई एट जीरो टू। हाँ बताइए कौन, हाँ ना, खूंटी नहीं दिख रहा है, हाँ खूंटी नहीं दिख रहा है, बहुत सही, क्या बात है, है ना, खूंटी नहीं दिख रहा है। और एक जिला नहीं दिख रहा है, ये भी बताना ना पड़ेगा। हाँ रामगढ़ भी नहीं, रामगढ़ और खूंटी एक साथ, चलो बढ़िया, रामगढ़ हो नहीं दिख रहा है ना, चलिए तो रामगढ़ हजारीबाग से और खूंटी रांची से अलग होके बह गई है, बह गई मतलब बढ़ गया है, दो जिला बढ़ गया है, ठीक है, ये दो जिला हो गया, अठारह और दो बीस। सब बोलते हैं चाय पीने से ब्लैक हो जाते हैं, और गोरा रह के ही कौन सा तीर मार लीजिएगा, कौन सा टॉम क्रूज बन जाएंगे गोरा रह के। इससे बढ़िया जीवन की जो छोटी छोटी इच्छाएं वो तो कम से कम पूरा किया जाए। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? हाँ डीजे कच्चा आम, अच्छा ठीक है, कच्चा आम अभी तो मौसम चला गया ना, अभी मौसम चला गया, मंजरी लगने दीजिए, फरवरी मार्च में आएगा कच्चा आम, उस समय दिया जाएगा। अब आप लोगों को कुछ और भी बतानी है, यहीं तक से रोकूंगा नहीं मैं, यहीं तक से और भी बातें हैं अभी सुनो। अब मुझे ये बताइए, कुछ कुछ नदियों के बारे में आज बात करेंगे, उसके बाद ऑथर पे आएंगे, ऑथर पे आएंगे, दस मिनट चलेंगे टाइम देख के मैप वर्क में, उसके बाद उसी पे आ जाएंगे। आज कुछ नदियों की बात कर ली जाए। अब हमको जैसे नदी का नाम ले लेंगे हम, उस नदी का उद्गम स्थल बताना है, और साथ ही साथ है ना, साथ ही साथ मनीष बॉबी का मुझे ऑनलाइन थप्पड़ मारने की आदत होती है, आपको बताती। अच्छा बॉबी को बताते हैं, अब झगड़ा नहीं करना, मैं बता दे रहा हूं आप लोग शांति से रहना, सुधरे हुए बच्चों की तरह। बताओ मेरी बात, सोन नदी कहाँ से निकलता है, कहाँ को मिलता है और किस किस राज्य से होकर जाता है, जल्दी बताओ।
कहां से निकलता है, कहां को जाता है, किस किस राज्य से होकर जाता है। सोन नदी की बात करो, नदी में पहला नाम ले लिया मैंने सोन। इसका उद्गम स्थल कहाँ है, किस राज्य से, Jharkhand के किस राज्य से होकर जाता है, कहाँ जाके मिल जाता है। हाँ, मैकाल पर्वत, एक जन अमरकंटक बोल रहा है, सर इज वेरी पंचुअल। हाँ मैं पंचुअल हूँ, कुछ लोगों को हमेशा डाउट रहता है, पंचुअल नहीं रहता हूँ बोलते हैं, बताओ। ठीक है, यह मैकाल पर्वत के अमरकंटक पहाड़ी, मैकाल पर्वत रेंज है, ठीक है, बिल्कुल सही है। मैकाल रेंज और पर्वत में पता है ना, बहुत सारे पहाड़ियों का समूह जो होता है उसको वो रेंज कहते हैं। जैसे हिमालयन रेंज, हिमालय में एक कंचनजंगा जो है ना एक पहाड़ी है, तो मैकाल पर्वत में जो है, अमर एमपी में चले जाइएगा आप, तो मैकाल पर्वत में एक है अमरकंटक की पहाड़ी, वहां से निकलती है, वहां से निकलती है ये। और किस किस जिले से होकर जाती है? अमरकंटक एमपी से छत्तीसगढ़ होते हुए, हाँ बहुत सही बहुत सही, गढ़वा और पलामू से होते हुए, बिल्कुल। तो इधर जो है आपके जो इधर से निकलते हुए ना ऐसे गढ़वा और पलामू से होते हुए बिहार में घुस जाता है। आइए ना कभी, जाइए ना कभी उनके बिहार में, आइए ना उनके बिहार में, ठीक है। तो बहुत सही। और ये जाके किस में मिल जाती है, क्या जाके किस में मिल जाती है? ये जाके मिल जाती है गंगा में मिल जाती है, गंगा नदी में मिल जाती है, जो गंगा जाते रहती है पटना के पास, है ना, पटना के पास दानापुर में, दानापुर के पास, पटना के पास जो है गंगा में मिल जाती है। इसकी जो अगर सहायक नदी की बात बोला जाए तो उत्तरी कोयल नदी जो है इसकी सहायक नदी है, उत्तरी कोयल जो है इसकी सहायक नदी है, ठीक है, बहुत सही, गंगा में मिल जाती है उत्तरी कोयल। गुड इवनिंग कुमार राकेश। चलिए एक बार लाइक और शेयर कर दो, आप लोग भूल गए हैं शायद, मुझे याद दिलाना पड़ता है, ठीक है। चलिए अगला अगला नदी का नाम ले लेते हैं उत्तरी कोयल। बताइए उत्तरी कोयल, उत्तरी कोयल कहां से निकलती है, को कहां से मिला दिया? हाँ हाँ सॉरी गलती हो गई, उत्तरी कोयल इधर से इधर से आएगा, रांची की तरफ से आएगा, इधर मिल जाएगा, सॉरी सॉरी सॉरी, है ना, ऊपर कर दिए, हमको केवल सोन का ध्यान में था। उत्तरी कोयल रांची की तरफ से जाएगा, रांची के पठार की तरफ से जाएगा और उधर जाके मिल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, थैंक यू. रांची पठार के मिड से निकलता है, बहुत सही है। उत्तरी कोयल कहाँ से निकला? हाँ रांची पठार के कर दिए हैं सर, कर दिए हैं, बहुत सही। तो ये कर दिए आप, रांची पठार के मध्य भाग से निकलता है। और मुहाना ये कहाँ जाके मिलता है, ये कहाँ जाके मिलता है, ये चलिए ये जाके मिलता है कहाँ पे? हाँ ये जाके मिल जाता है सोन नदी में मिल जाता है। सोन नदी की सहायक नदी है, बिल्कुल सही है, सोन नदी में मिल जाती है जाके सोन नदी में। चलिए अब जो है इसकी सहायक नदी बता दो, कौन कौन जिला से होकर ये जाता है। पहले तो अपवाह क्षेत्र बताइए, अपवाह क्षेत्र का मतलब समझते हैं ना, किस किस जिले से होकर जाती है वो, कौन कौन से जिले से होकर।
ठीक है, ये जाती है इधर से निकलती है प्लेट्यू से तो लातेहार, पलामू, गढ़वा होते हुए मिलती है सोन में, है ना। लातेहार, पलामू, गढ़वा होते हुए तीन जिला को, तीन जिला से ये मिलके जाती है, लातेहार, गढ़वा, पलामू। ये लातेहार, गढ़वा, पलामू मतलब ये तीनों तीनों तरफ से समझिए पलामू प्रमंडल में निकलती है रांची से, लेकिन पला, पलामू प्रमंडल में बहने वाली नदी है। कौन नदी भैया? तो आपको उत्तरी कोयल की बात कर लिए। सर मैं लिख दी हूँ, अच्छा चलिए, कोयल के सहायक नदी औरंगा नदी, बहुत सही है। गढ़वा, पलामू, लातेहार, बहुत सही, बहुत सही लिख दिए आप लोग। अब अगला बताइए, इसमें इसके सहायक नदी भी आप लोगों ने बता दिया, औरंगा और अमानत है। कौन कौन है इसकी सहायक नदी? औरंगा और अमानत, ये दो नदी है। चलिए अब अगली नदी के बारे में बात कर लेते हैं। ये हो गया औरंगा नदी हो गया। अब पुनपुन नदी बताइए, पुनपुन नदी जल्दी से बताएंगे। पुनपुन नदी चतरा निकल, बहुत सही है। पुनपुन नदी का नाम बताएंगे। थोड़ा सा माइंड स्टॉर्म होगा, ब्रेन स्टॉर्मिंग होगा, मुझे पता है, it is brain storming class. अच्छा, एक क्लास का नाम ही रख देते हैं, इस तरह का एक क्रिएटिविटी क्लास लाते हैं, brain storming class for Jharkhand. कैसा रहेगा? ठीक रहेगा? ब्रेन स्टॉर्मिंग। बुक सब का दीजिए ना, बुक सब का क्या दूं? बुक सब करा देंगे, बुक सब करा देंगे, दस मिनट तो इसको देंगे ही ना। बताइए, तो इसमें पलामू कहाँ से, पलामू से निकलती है पुनपुन नदी, और मुहाना कहाँ मिलती है? गंगा में, ठीक है। तो पलामू से निकल के ये चतरा से होते हुए चले जाती है कहाँ? बिहार में। बिहार में गया हो गया, गया में हो गया, जाके मिल जाती है किसमें लास्ट में? ब्रेन स्टॉक कर जाएगा। <laughs> पलामू से पलामू, ठीक है। ये कहाँ कहाँ जाती है? चतरा, औरंगाबाद, गया, पटना। कहाँ कहाँ भैया? बिहार में औरंगाबाद, गया और पटना में जाकर जो है ये मिल जाती है मैया से, गंगा मैया से, है ना। तो ये पुनपुन कहाँ से निकलती है? पलामू से, चतरा होते हुए चलती है, गया, रंगा, गया, पटना। स्टॉक नहीं करेगा अगर थोड़ा पेशेंस के साथ कर लोगे ना क्लास, हैंगिंग क्लासेस या ब्रेन स्टॉक क्लासेस। अच्छा ठीक है, चलो बढ़िया। अगला क्लास ले लीजिए, फल्गु नदी। बताइए, बताओ फल्गु नदी। अगला क्लास, अगला क्लास नहीं, अगला नदी जिसको फल्गु नदी बताओ। फल्गु नदी, गया, पटना, औरंगाबाद, चतरा। बहुत सही, बहुत सही। लग रहा है कि कंडक्टर जैसा जो है ना पैसेंजर ढूंढ रहा है। बताओ यहाँ पे फल्गु नदी जो है कहाँ से निकलता है?
छोटा नागपुर से निकलता है, छोटा नागपुर के पठार पठार से निकलता है, बिल्कुल बिल्कुल उत्तरी पार्ट से, छोटा नागपुर के उत्तरी पार्ट से निकल के और जाके मिल जाता है किससे, पुनपुन नदी से ही मिल जाता है। किसमें मिल जाता है? पुनपुन की सहायक नदी है। चलिए फल्गु नदी, और यही नदी आगे बढ़ते हुए जब जाती है पुनपुन मिल जाता है तो उसके आगे जाती है, क्या नाम हो जाता है? निरंजना नदी, गया के पास। क्या नाम हो जाता है? निरंजना नदी, है ना, पुनपुन में मिलती है। यही आगे जाके क्या हो जाता है इसका नाम मिलने के बाद निरंजना, लीलाजन या मोहना भी बोलते हैं, ठीक है। और इसका उपनाम भी है अंतः सलीला, एक और नाम है समझ लीजिएगा, याद रखिएगा, फल्गु नदी का क्या नाम है? अंतः सलीला, कभी पूछ लेगा, अंतः सलीला, अंतः सलीला नदी है ना। ये नदी काफी अभी पितृपक्ष चल रहा है ना, अभी अभी पितृपक्ष चल रहा है, अभी इस नदी का बहुत ज्यादा महत्व बढ़ गया है। वहां पर जाइए गया में जो है ना, जो मेला भी लगता है इस समय, पितृपक्ष मेला लगता है, इतना भीड़ होता है, इतना भीड़ होता है ना, केवल इसी सीजन में पंडा सब कमा के करोड़पति हो जाते हैं, इतना कमाता है, इतना कमाता है, इतना कमाता है, कितना बताए, है, पिंड दान करना। अरे वही ना बोल रहे, क्लास से छुट्टी नहीं दिया, नहीं तो हम सोचे कि पंद्रह दिन वहां से कमा के आ जाते, कुछ बहुत लोगों की मुक्ति कमाने का बहुत अच्छा जगह है वहां पे, पूरा देश विदेश से सब पिंड दान करने आता है पितृपक्ष में, है ना। <laughs> पंडन करने आते हैं सब, पिंड दान करने आते हैं, बहुत सही। अगला नदी बता दो, सकरी नदी। सकरी नदी जल्दी से बताओ, एक बस ये लास्ट कर रहे हैं, एक दिन में नहीं करेंगे सब, हम समझ रहे हैं, पहले बताते ना सर, हम सब चलते आ रहे, चलो ठीक है। सकरी नदी, सकरी नदी नाम सुने हैं कि नहीं सुने हैं? सकरी नदी के बारे में बताइए जल्दी से। हाँ, तो ये सकरी नदी जो आपका निकलता है उत्तरी छोटा नागपुर से ही निकलता है, नॉर्थ छोटा नागपुर, बहुत सही, उत्तरी छोटा नागपुर से निकलता है और गंगा के ताल क्षेत्र में जाके मिल जाता है, ठीक है। मार्ग बदलने में यह भी काफी कुख्यात है। सुमागधी इसकी उपनाम है, इसका और भी नाम क्या है? सकरी का नाम है सुमागधी, सुमागधी, ठीक है। फिर हम बॉबी का पॉकेट मारते, पॉकेट मारते मतलब मेन पैसा यही है, अब समझ में आ गया, चलो भाई ठीक है, कोई बात नहीं। अगला चलिए, अब छोड़ देते हैं चार ही नदी के बारे में, अब अगला आ जाते हैं jharkhand के साहित्य और साहित्यकार पे। चलिए आ जाइए, जवाब दीजिए। Two collection of Santhali folk songs have been published by which of the following? निम्न में से किसके द्वारा संथाली लोकगीत के दो संग्रह प्रकाशित किए गए हैं?
सर पति को मारकर थक गई, अब भाई को मारेगी ओझा जी। अरे बाप रे बाप, खतरनाक आदमी सब है यहाँ पे। ठीक है बोलते हैं राजा सर, छठे हुए सब पढ़े आए, पढ़ने आए हैं सबको, छठे गुंडे लोग हैं। तो संथाली फोक का जो बोला जाए song have been published by the which of the following, W G Archer है ना, J Phillips, V N Horo, Date Kapoor. तो सभी का जवाब आर्चर है, तो आर्चर सभी का जवाब सही है, तो ये सही ही होगा बिल्कुल। डब्ल्यू जी आर्चर क्या किया भैया, जो बुक जो है ना क्या संथाली लोकगीत का दो संग्रह प्रकाशित किए हैं डब्ल्यू जी आर्चर, बहुत सही। अगला सवाल, the linguistic survey of India पुस्तक के लेखक कौन है? The linguistic survey of India पुस्तक के लेखक कौन है? कौन होंगे लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक? George Abraham Grierson, Camille Bulcke, father Gossner, James Kapoor. कौन है? तो सभी का जवाब, जवाब आ रहा है जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक है जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। चलिए अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है? George Abraham Grierson has described Nagpuri as dialect of which language? George Abraham Grierson ने नागपुरी को किस भाषा की उपबोली बताया है? जिसको भोजपुरी समझ में आता है उसको नागपुरी समझ में आ जाएगा, जिसको नागपुरी समझ में आता है उसको भोजपुरी समझ में आ जाएगा। बिल्कुल मिलता हुआ भाषा है ये, है ना, बिल्कुल मिलता हुआ भाषा है भोजपुरी की तरह। हाँ बिल्कुल सही है। नहीं मैथिली नहीं है, छी छा वाला नहीं, करै छियै आबै छियै ना, है ना, की करै छी रे, पढ़ै छियै माई, पढ़ै छियै, है ना, कितना पढ़बी, पढ़ पढ़ के दस साल बीस साल से पढ़ै छै पढ़ै छै और अभी नौकरी कहिया निकलतै। तो, तो हेमंत सोरेन सर सोरेन जो है एग्जाम कैंसिल करै छै, अब हम की करिए। तो ये हो गया आपका जो है मैथिली। और जो है भोजपुरी की जब बात करेंगे तो बोलेंगे आवतानी पढ़तानी, इतना पढ़ पढ़ के पगला गेले बानी, लेकिन अभी तक ला परीक्षा के फॉर्मे नहीं के निकलल, और जब निकलल था तब कैंसिल हो जाता। तो यही बात है भोजपुरी में, यही अंतर है दोनों में। नागपुरी थोड़ा अलग हो जाएगा, नागपुरी सुनेंगे जरूर क्या क्या बोलते हैं, भोजपुरी है <laughs> गए छी करके छी, ठीक है। चलिए, who among the following is considered to be first poet of Nagpuri. लेकिन एक बात है, मैथिली सुनिएगा ना, इतना मध टपकता है ना, इतना मधुर लैंग्वेज, इतना रघुनाथ भाई जी, अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए।
संगे संगे लीक भी हो जाता है। अच्छा, हम लोगों के दुखती रख पे हाथ दर्द रख दिए। चलो, निम्न से किसे नागपुरी प्रथम की प्रथम कवि माना जाता है? नागपुरी का प्रथम कवि किसे माना जाता है बताइए। Which of the following considered as the poet of Nagpuri? Hanuman Singh, Raghunath Nripati, Jai Govind और ब्रज ब्रजरुमन बरजुमान। तो ये बिल्कुल नृपति जी आप लोग सही आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, है ना, बहुत सही। रघुनाथ बाबा, ही वॉज नागवंशी राजा। हम्म, चलिए बहुत सही है। Mahant Ghasi was writer of, अच्छा मुझे एक बात बताइए, क्वेश्चन ये भी पूछ सकता, विद्यापति किस भाषा के कवि थे? विद्यापति है ना, इन्हीं की कहानी थी ना, कविता विद्यापति, कवितावली, ये सारी शायद है ना। विद्यापति किस भाषा के थे? इन्होंने, इनका ही लाइन था कि सांझक बेरी हरि केऊ नहीं पूछत, है ना। प्रभु के द्वार पे जाते हैं जब भजन करने, बोलता है कि जीवन की जब सांझ होती है तब प्रभु के पास सब पहुंचते हैं। जवानी में जब शरीर में ताकत रहता है तब जो है याद नहीं करते हैं। तो ये मैथिली से थे, मैथिली से थे। चलिए, अच्छा हाँ, ये क्या पूछ रहे हैं, Ghasi was Mahant Ghasi was writer of Nagpuri language के राइटर थे। बहुत सही, बहुत सही। अगला सवाल ले ले। अगला सवाल ये है, क्या है, who was the author of Nagpuri first grammar notes on the Ganwari dialect of Lohardaga? Nagpuri का प्रथम व्याकरण notes on the Gawari dialect of Lohardaga के लेखक कौन थे? जल्दी बताओ, बताओ कौन होगा, कौन होगा। एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिए, सभी लोग जितने बंधुगण हैं, जितने जितने प्योर झारखंडी है वो लाइक और शेयर दोनों करेंगे। जो है ना, जो आधे झारखंडी है मतलब दोनों से दो दो जगह है वो केवल लाइक करेंगे, और जो झारखंड और बिहार के कुछ नहीं है वो बिंदास क्लास करेंगे, टेंशन नहीं है, कुछ आधा नहीं करना है। विदेश सब शब्द कैसे, सब कैसे ये सब भाषा लिखा होगा, मेहनत, मेहनत के आगे सब कुछ। ई एच विटली, समझ रहे कि नहीं? चलिए बहुत सही है। विदेशी सब कैसे करता है बाबू, खाली खा पी के सुतने से नहीं होता है। आपको पता है जेम्स ब्राह्मी लिपि को डिकोड करने का प्रयास किया था, फिर जेम्स प्रिंसेप का नाम पता है कि नहीं पता है? कहां से आके हम लोगों का भाषा, हम लोगों का साहित्य, हमारे पुरातत्व, ये सब का रिसर्च कर रहा है। सोच लीजिए, मैं उड़ीसा से हूं, क्या करूं, दोनों करो, आप भी दोनों करो, पड़ोसी हो ना, रघु गुप्ता। चलिए क्या है, which of the following is the composition of Beniram Mehta? निम्न से कौन बेनीराम मेहता की रचना है? नागवंशावली, नल चरित्र, कांटी, महाराजा मदरा मुंडा। कौन है बताओ जल्दी। तुम ये क्या क्वेश्चन पूछता है हबीबी? हबीबी क्या पूछ लिया ऐसा हबीबी?
है बीबी, है बीबी, है बीबी <laughs> कि नहीं है बीबी, बताओ तुम्हारे पास। ठीक है चलो, नागवंशावली इंग्लिश में अच्छा, इससे अच्छा हिंदी। हाँ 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 चलिए, तो यह है बेनीराम महथा ने क्या किया भाई, नागवंशावली की रचना की है बेनीराम महथा ने। ठीक है चलो अगला सवाल ले ले। बेचारे के पास बीबी नहीं है, ब्लॉक <laughs> कर दिया है, चलो कोई बात नहीं, अगला सवाल ले लेते हैं। तुम लोग बात बहुत करते हो यार, जल्दी जल्दी सवाल का जवाब दो। Who is the author of Corambe Anecdotes? Corambe उपाख्यान के रचनाकार कौन है? सुनो मेरी बात, जब हम लेके आ रहे हैं ना, ज्यादातर जो हिंदी है, अगर कुछ गलती मिले इंग्लिश में तो हिंदी को सही मानना होगा। जैसे कि एग्जाम लेने वाला बोलता है इंग्लिश को सही मानना होगा, हिंदी में कोई त्रुटि होगा तो हम बोले इंग्लिश में कोई त्रुटि होगा तो हिंदी को सही मानना होगा। ठीक है सर, ऐसा अभी बोली आप ज्यादा ना सोचिए, सोचती। अच्छा अच्छा चलिए कोई बात नहीं। क्या पूछ रहे हैं, कोराम्बे उपाख्यान के रचनाकार कौन है? प्रफुल्ल कुमार रॉय, श्री श्रवण कुमार गोस्वामी, घासीराम, दृगपाल राम, देवधरिया। तो प्रफुल्ल कुमार राय, श्रवण कुमार गोस्वामी, घासीराम, दृगपाल, देवधरिया। तो सभी लोगों का जवाब बिल्कुल है, देवधरिया जो है यही है, दृगपाल देवधरिया जो है इन्होंने ही लिखा है। क्या लिखा है इन्होंने? तो भैया कोराम्बे उपाख्यान की रचना इनके द्वारा ही किया गया है। अगला सवाल ले लेते हैं। क्या अगला सवाल? अगला सवाल क्या है? निम्नलिखित से कौन सी केवल सोरेन की रचना है? Which of the following is only the composition of Soren? बताइए यहाँ पे एक बार लाइक और शेयर कर देंगे बंधुगण आप लोग। संथाली व्याकरण, हिंदी संथाली शब्दकोश, संथाली व्याकरण, संथाली प्रवेशिका, संथाली जागरण। तो केवल सोरेन की जो रचना है ना बाबू, तो ये जो है हिंदी साहित्य संथाली है ना, हिंदी संथाली कोश है। ठीक है, ये है, A is the right answer. A किसने किसने सही दिया? संथाली हिंदी है पक्का, कोश है, हिंदी संथाली कोश। अगला सवाल को ले लेते हैं, grammar of the Santhali language के लेखक कौन है? A grammar of the Santhali language के लेखक कौन है? A O Sprucerood, J Phillips, P O Bowring, W G Archer. कौन होंगे बताइए? A grammar of the Santhali language के लेखक कौन है?
तो ये है आर स्पेस रूड साहब, है ना, A O L O space Rood, इन्होंने संथाली ग्रामर लिखा है। ग्रामर की बुक जो है ना इन्होंने लिखा, grammar of Santhali language, L O Skrefsrud is the right answer. ठीक है, चलिए अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल क्या है? Which of the following is a BP, what is Kesari's short play? निम्न में से कौन सा बीपी केसरी का लघु नाटक है? निम्न में से कौन सा बीपी केसरी का लघु नाटक है? ठाकुर विश्वनाथ साहनी शाही, है ना, नल चरित्र, हिंदी वाला देखो भाई, ठाकुर विश्वनाथ शाही, नल चरित्र, झूमर, उषाहरण। यहाँ नल चरित्र को टैप कर दिया, टैप करेक्टर कर दिया, बाप रे बाप। चलो ठीक है, Thakur Vishwanath Shahi is the right answer. BP Kesari लघु नाटक जो के रचनाकार कौन सा है? बीपी केसरी का लघु नाटक क्या है? ठाकुर विश्वनाथ शाही, यही है लघु नाटक का नाम, बीपी केसरी के द्वारा रचित है। अगला सवाल ले ले, अगला सवाल क्या है देख लो, क्या है अगला सवाल? हम्म, अगला सवाल पढ़ो। Who is the author of Marang Gomke? Spelling Marand Gomke, Marang Gom, Marang Gom, Gomke generally होगा, ठीक है। मरांग गोमके जयपाल सिंह के रचनाकार कौन है? मरांग गोमके जयपाल सिंह का रचनाकार कौन है बताओ? प्रफुल्ल कुमार रॉय, काली कुमार सुमन, गिरधारी राम गोंझू, धनी राम बख्शी, कौन होगा जल्दी बताओ? धीरज, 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 ऋषभ, तरन्नुम, रोशनी, मधु, रवि, रिंकी, तरन्नुम, अंकिता, सभी लोगों का सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, है ना। दिव्या, पूजा कहाँ, पूजा कहाँ नहीं दिख रही है, पूजा कहाँ है? Girdhari Ram Gonjhu is the right answer, Girdhari Ram Gonjhu is the right answer, ठीक है। सरनेम गोंझू क्यों लिखते हैं ये? It's their business, don't interfere, ठीक है ना, मजाक नहीं उड़ाने का किसी का, कुछ भी लिखे, ठीक है, बहुत सही है। अगला सवाल क्या है? अच्छा, इसमें एक चीज और, है ना, मरांग गोमके भी मिलेगा कहीं कहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो गिरधारी राम गोंझू जी का नाम याद रखिएगा। Which of the following is the queen of Mirdaya, है ना, मिर्डाया कौन नईउद्दीन मिर्डा, मिर्डाया की रबना है, रचना है, बहुत गड़बड़ है, है ना, नवीन मिर्डाया की रचना है। Good evening Rani, good evening. It's her choice, हाँ इट्स हर चॉइस, मेरे, मेरा नहीं बोलिएगा कि सही है, आपका भी सही है, खाना में भाई रोलेक्स है ना, रोलेक्स वॉच का भी सही है। हाँ बोलो क्या बात है। मैंक सेंक, आपको एक एडवाइस दूँ? हाँ दे दो, क्या दिक्कत है, फ्री का होना चाहिए बस। नैनुद्दीन मिर्डाइया, ये मुझे कुछ ना डाउट लग रहा है इसमें, थोड़ा सा देख लेना, इसको कुछ और स्पेल्ट होना चाहिए। तो ये क्या मेंक शेख is the right answer है ना, मेंक शेख नहीं, इसको क्या A is the right answer, A is the right answer. चलिए आगे बढ़े तब तक अगला सवाल क्या है, अगला सवाल देख लो। नईमुद्दीन मिर्डाया मिर्दाहा, ठीक है, ये ठीक लिख रहा है रणधीर, नईमुद्दीन मिर्दाहा बहुत सही है। हिंदी इंग्लिश दोनों में बुक मंगाइए तो उससे हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेट करने में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोनों बुक मंगा, बुक नहीं मिल रहा मार्केट में, मैं गया था तो वहाँ पे नहीं मिल रहा है उस तरह का, वैसा कोई बुक मिला ही नहीं जो कि एक ही क्वेश्चन को दोनों ट्रांसलेशन में रहे। या तो कुछ अगर है भी एक दो तो उसका जो ट्रांसलेशन करना, हमको इंग्लिश ही लाना चाहिए, इंग्लिश का ट्रांसलेशन हिंदी कर लेता है, लेकिन हिंदी का ट्रांसलेशन इंग्लिश नहीं कर लेता है। आप ऑनलाइन देखें, अच्छा ठीक है, देख लेते हैं, देख लेते हैं। अब एग्जाम डेट बढ़ गया है तो अब तो लिया जा सकता है उसमें, ठीक है। Who is the creator of, हाँ, खखड़ी गड़ा के रचनाकार कौन है? खखड़ी गड़ा के रचनाकार कौन है? ठीक है, है सर, हम मंगवा लाए हैं इंग्लिश में। चलिए है तो बहुत बढ़िया। पैसा बर्बाद करवाती है गुरुजी का, नहीं नहीं नहीं, पैसा बर्बाद नहीं, बहुत पैसा जो पढ़ाई लिखाई में और किताब कॉपी में जो पैसा लगता है ना उसको बर्बाद नहीं, उसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, ठीक है ना। और फिल्म जाते हैं देखने के लिए, मजे कपड़े खरीदते हैं, एक से एक छः गो जीन्स फटल फटल खरीदते हैं घुटना पे, उसको बोलते हैं एक्सपेंडिचर, इकोनॉमिक्स है ये, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट में कोई दिक्कत नहीं है। क्या क्या गड़ा पड़ा लिखा हुआ है, हाँ खखड़ी गड़ा, इसके लेखक रचना कौन कार कौन है? तो काली कुमार सुमन। कौन है भैया? तो Kali Kumar Suman is the right answer, Kali Kumar Suman is the right answer. ऐसा नाम क्यों रखता है?
थोड़ा थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल करेंगे, बाद में मिलेगा डबल होके। हाँ सही है। का प्राइस मुझसे नूरी से ऋषभ से ले लीजिएगा। काहे के लिए ले लेंगे तुम लोग से, काहे के लिए ले लेंगे भाई? ठीक है चलिए बताइए। अच्छा कोई बोल रहा था ऐसा ऐसा नाम क्यों रखा भैया, ऐसा ऐसा इन लोग का नाम ऐसा ही ऐसा ही है। आप लोग घुस गए हैं इन लोग का एरिया में सदान बन के, और इन लोग के एरिया में घुस के बोलते हैं ऐसा नाम क्यों रखे, उल्टा चोर कुतवाल को डांटे। ये लोग अपने नाम के साथ, अपनी भाषा के साथ, अपनी संस्कृति के साथ खुश थे, आप लोग घुस गए बोलते सदान बन के और बोलते हैं कि भैया ऐसा नाम क्यों रखे हैं, ये कोई मतलब हुआ? चलो नागपुरी भाषा में महाभारत के लेखक कौन है? इसीलिए सब तीर मार के निकाल रहा था सदानों को शुरुआत में, एकदम सही कर रहा था। तुम लोग अपने स्वार्थ के लिए लोग का नाम भी बदलवाओगे। चलिए ये हबीबी कब लिखती है, पार हो जाती है, दिखती ही नहीं है। नागपुरी के राइटर है मोस्ट ऑफ द देम, सही है सही है, हाँ चलो ठीक है। ये कौन सा बुक है सर? ये महाभारत के लेखक कौन है ये बताइए पहले। डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी, कंचन, पासीराम, बीपी केसरी। इतने दिनों से बुक है, आप सब थोड़े पढ़े लिए हैं। हाँ तो यही है नागपुरी भाषा में महाभारत के जो है लेखक कंचन है। कौन है भैया? कंचन है। ठीक है ठीक है। ये तो वही जैसा है ना, वही है, कोई गेस्ट घर में आया आपका, अचानक से पूछता है किचन जो है ना साफ नहीं है आपका, बेड थोड़ा और चौड़ा होना चाहिए, सोफा थोड़ा और गद्देदार होना चाहिए। ऐसा कोई आके गेस्ट आपके यहाँ बोलने लग जाए, फिर बोलेगा कि आप लोगों का जो है ना इस तरह से रहते हैं, ऐसे रहना चाहिए। कोई सजेशन दे तो कैसा लगता है? वही वाले बात हो गई यहाँ पे। चलो, कौन सी विंदन सिंह गौरांगिया की गीत की पुस्तक है? ये सब नए लगते होंगे, इतिहासकार बिल्कुल हट के है, कोई कहानी से नहीं है ये, इसलिए व्याख्या अगर नहीं होता तो लगता है कि भैया कैसे याद करें। इसका तरीका एक ही है, कुछ बार रिवीजन करना पड़ेगा, कुछ रिवीजन करना पड़ेगा। कंचन ने महाभारत कंचन किया, हम्म बिल्कुल कब, हाँ बंचन किया, बहुत सही है। हम तो सर हिंदी में पढ़े हैं महाभारत, कोई बात नहीं, हम भी हिंदी में पढ़े हैं। आप लोग कब पढ़े महाभारत? मैं जब पाँच या छः में था ना, फाइव या सिक्स क्लास में था, पूरा महाभारत पढ़ गया था। हम लोगों के स्कूल के मैं ना गद्य में था महाभारत, स्कूल में, सरकारी स्कूल में सोच महाभारत उसी समय पढ़ गए थे। ठीक है, आप लोग को पता नहीं सिलेबस में रहने दिया कि नहीं रहने दिया। विनय विनंद सिंह गौरांगिया की जो पुस्तक है आदि झूमर संगीत, कौन सा? आदि झूमर संगीत गीत की पुस्तक है। ठीक है, देखो यहाँ पे होने लग गया जात पात, हम भी कुर्मी है तो हम भी मांझी है तो हम भी ये होने, अब बताओ, हम लोग बचपन में टीवी में देखे हैं, बहुत सही है। हम थोड़ा सा बोल दे तो <laughs> जातिवाद हो गया, और ये लोग हम कुर्मी, अरे कुर्मी है, हम कुर्मी है, हम कमार है तो हम ये है तो हम वो है।
जातिवाद यहाँ पे नहीं, जातीय जनगणना यहाँ पे नहीं, हम ये स्टार्ट किए थे, हम भूल भी गए। <laughs> चलो कौन है भैया? गीत बाय बिनंद, तो ध्यान रखिएगा कौन है। आदि झूमर संगीत के बारे में लिखा गया है किसके द्वारा? तो बिनंद सिंह गौरंगिया के द्वारा। अगला सवाल ले लीजिए, क्या है? करमालिक घंघर पुस्तक के लेखक कौन है? करमालिक घंघर ये जो पुस्तक है इसके रचयिता कौन है? चंडीदास, रामकृष्णा, माली परमानिक, वृंदावन मुर्मू। मूर्ख, मूर्ख लिखा हुआ यही होगा क्या? मिसप्रिंट तो नहीं है यहाँ पे, फूल भी ट्रांसलेशन कर दिया। जल्दी बताइए। बिहार में जातिगत जनगणना हुआ है, इसलिए तो बिहार में नीतीश बाबा जीते हैं, क्योंकि कुर्मी को वोट बहुत है। अब अगला एक भी लाइन वर्ड जो है ना जाति वाला आधारित वाला नहीं आना चाहिए, अभी समझा दे रहा हूँ मैं, है ना, साइलेंटली समझा रहा हूँ, कोई नहीं, कोई नहीं यूज करेगा। चलिए, करमालिक घंगर पुस्तक के लेखक कौन है? तो चंडीदास। ठीक है, अगला सवाल, करमालिक घंगर के पुस्तक के लेखक चंडीदास, बहुत सही। कोर्ट रुक, हाँ रुक लगा दिया था, रोक लगा दिया था। हाँ, आज इंग्लिश को उल्टा साइड कर दिए हैं आप। हाँ ये हो गया है, पता नहीं हम नहीं किए हैं, जो करने वाला वही किया। खोरठा भाषा के संबंध में किसने लिखा है कि यह भारत की प्राचीनतम लिपि खरोष्ठी से संबंधित है? बताओ। हाँ हाँ, ढक जा रहा है तो हम हट जाएंगे। खोरठा भाषा के संबंध में किसने लिखा है यह भारत की प्राचीनतम लिपि खरोष्ठी से संबंधित है? बीपी केसरी, केशव कुमार, ए के झा, प्रफुल्ल कुमार रॉय, किसने लिखा है? तो ये झाजी ने लिखा है, तो नहीं होगा। ए आर आर तो नहीं होगा, बाकी पता नहीं। ए के, ए के झा नहीं होगा, ए के झा ही होगा। ए एन डी नहीं होगा बोल रहे हैं, अच्छा ठीक है। झाजी, झाजी कल से नागपुरी पढ़े पढ़ेंगे, पढ़ो नागपुरी। ए के झा, ए के Jha is the right answer, A K Jha is the right answer. अगला सवाल, अगला सवाल क्या है? भुवनेश्वर दत्त शर्मा किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? बताइए। भुवनेश्वर दत्त शर्मा किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, कुड़ुक। जल्दी से बताएंगे। भुवनेश्वर दत्त शर्मा किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, कुड़ुक। ये खोरठा के लेखक है, है ना। जो खोरठा जी लिए होंगे वो सबको तो पता होगा, इनका पढ़ना पड़ा होगा कहानी वहानी। खोरठा के भुवनेश्वर दत्त शर्मा। अगला सवाल क्या है? खोरठा भाषा में लिखित मेघदूत के लेखक कौन है?
बताइए, खोरठा भाषा में लिखित मेघदूत के लेखक कौन है? बीपी केसरी, भुवनेश्वर दत्त शर्मा, श्रीनिवास पानूरी, केशव कुमार, कौन होगा? कल इनकी जीवनी पढ़ी है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सही, बेहतरीन जवाब आप लोगों का। श्रीनिवास पानूरी जी है मेघदूत के लेखक, है ना। अच्छा, मेघदूत में अगर मेघदूतम लगा देंगे, है ना, तो उसके लेखक कौन है? मेघदूतम के लेखक कौन है बताओ तो जल्दी से जल्दी। ये इंडियन हिस्ट्री से आ जाएगा, कौन बताएगा जल्दी बताइए। पानूरी, पानूरी ठीक है, ये जवाब बिल्कुल सही है। अब इससे आगे बढ़ते हुए थोड़ा सा जल्दी से बताइए, देखते हैं किसका जवाब आता है। मेघदूतम के लेखक कौन है? कालिदास, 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 बहुत सही, चलिए ठीक है, बहुत सही है, कालिदास, कालिदास। अच्छा बताइए, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है? अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है? कालिदास ठीक है, मेघदूतम के ठीक है। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है बताइए? ये भी कालिदास ही लिखे हैं। देखो तुलसीदास लिख दिया एगो पागल, देखो तुलसीदास लिखने वाला है यहाँ पे। अभिज्ञान शाकुंतलम भी कालिदास लिखा है, पगलेट, चलो कोई बात नहीं। पंचतंत्र के लेखक कौन है? पंचतंत्र के लेखक, पंचतंत्र के लेखक कौन है जल्दी बताओ। पंचतंत्र के लेखक कौन है? इंडिया से, वर्ल्ड से, कहीं से पूछिए बता देंगे, थोड़ा सा वो कितना नहीं पढ़े। अच्छा बहुत सही है, विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा भरारी के चक्कर में, अच्छा Jharkhand बच जाती है। अच्छा विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा, ठीक है। अच्छा बताओ, गीतावली के लेखक कौन है? गीतावली के लेखक कौन है? गीतावली के लेखक कौन है बताओ जल्दी।
Jharkhand वाला नहीं वाला पढ़े हैं बुक। हाँ गीतावली का, हाँ ये ठीक है, गीतावली तुलसीदास। गीतावली किसने लिखा भैया? तो तुलसीदास। किस भाषा में लिखे हैं ये बता दो, भाषा बता दो, गीतावली किस भाषा में लिखा गया है बताओ जल्दी से। हाँ तुलसीदास ठीक है, किस भाषा में लिखे हैं ये भी बता दो। हनुमान भक्त तुलसी, चलिए बहुत सही है। राम भक्त हनुमान भक्त, चलिए संस्कृत में नहीं लिखे हैं, मुझे लग रहा था कि आप लोग गलती कर देंगे। यह गीतावली ब्रज भाषा में लिखा गया, किसमें लिखा गया है? ब्रज भाषा में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ले लेते हैं। क्या है? प्रथम खोरठा पत्रिका मातृभाषा का प्रकाशन किसने किया था? प्रथम खोरठा पत्रिका मातृभाषा का प्रकाशन किसने किया था? श्रीनिवास पानूरी, ए के झा, विनोद कुमार, फूलचंद महतो। किसने किया था जल्दी बताओ। अवधि में सर नहीं नहीं ब्रज में किया है, ब्रज में। अवधि में भी है उसका, अवधि में है, लेकिन ब्रज और अवधि ये दो भाषा का यूज करते थे वो, ठीक है। सर खोरठा नहीं पढ़े। हम्म पानूरी जी है ना, खोरठा मातृभाषा का प्रकाशन किसने किया? श्रीनिवास पानूरी। किसने किया? तो श्रीनिवास पानूरी, बिल्कुल सही जवाब है। अगला सवाल ले लेते क्या है? निम्न में से कौन सा गजाधर महतो का कहानी संग्रह है? कौन सा गजाधर महतो का कहानी संग्रह है? बाल किरण, पुटुस फूल, दिव्य ज्योति, तितकी, बताइए, बोलिए। पानूरी जी हमारे, चलिए बहुत सही है, ठीक है, बहुत सही है। पुटुस फूल, गजाधर महतो ने जो कहानी संग्रह लिखा है उसका नाम है Putus Phool. B is the right answer, जिसका जिसका बी है वो सही है, ठीक है, बी वाला सही है, पुटुस फूल पढ़े हैं, चलिए बहुत सही है, ठीक है। हाँ अगला सवाल, अगला सवाल क्या है? पथिया डोंगल मछुआ के लेखक कौन है? है ना, पथिया डोंगल फिशरमैन के लेखक कौन है? सुकुमार, शिवनाथ प्रमाणिक, रमणिका गुप्ता, संतोष कुमार महतो, कौन है जल्दी बताओ। नहीं जी नहीं, मौका नहीं मिला, असर नहीं किया, टाइम नहीं मिला है ना तभी से एक्सरसाइज वगैरह कुछ करने का।
चलिए बहुत सही है, बहुत सही है, सभी लोगों का जवाब बिल्कुल सही है, सभी लोगों का। Santosh Kumar Mahato is the right answer. Santosh Kumar Mahato ने लिखा है क्या? Santosh Kumar Mahato is the right, D is the right. Pathiya Dongal Machhua के लेखक कौन है? तो ये Santosh Kumar Mahato is the right answer. अगला सवाल क्या है देख लो, ओनो डहे वहा डालवाक किसका कविता संग्रह है? अभी किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है जी आप ही लोग बताओ। हमको लग रहा है कि ये खोरठा होगा, वो खोरठा नहीं होगा, ये हमको लग रहा है ना, क्या होगा आप ही लोग बताओ। संतोष कुमार महतो, ठीक है, बहुत सही है। डोंगल मतलब क्या होता है पता करो भाई आप ही लोग अपने में। मतलब एक पता का कटोरे में महुआ, ओनो दहा, इसका मतलब यही हो रहा है, ओनो डहा वहा डाकला का मतलब यही होता है। रहने दीजिए सर, यहीं पे आपको ठीक नहीं, नहीं नहीं चलो ठीक है, क्या करेंगे, हो जाएगा। डोमन साहू समीर, इतना खतरनाक है ये सब वर्ड। हाँ जो पढ़ेंगे उसके लिए नहीं, सब भाषा तो नहीं ना आप पढ़ पाइएगा, तो जो भाषा नहीं पढ़ पाइएगा उसको जान लीजिए, उसको रट्टा मार लीजिए, कुछ तो याद भी करना पड़ेगा ना। हाँ तो ये देखो पुटुस फूल वाला अभी आंसर आ रहा, मनीषा कुमारी आप रिफ्रेश कीजिए, आप बहुत पीछे चल रहे हैं। तो ओनो डहा वहा डालवा किसकी कविता संग्रह है? तो पाल जुझार सोरेन का है। किसका है? पाल जुझार सोरेन जी का, यह ध्यान रखिएगा, है ना। डोंगल का मतलब इधर उधर से चुना, सही बता रहे हैं ना रोलेक्स, मजाक ना करना, नहीं तो सब सेट हो जाता है दिमाग में। जो सही जानकारी पता होता है वही जानकारी देना चाहिए। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल क्या है? निम्न में से कौन सी सृष्टिधर सिंह की रचना है? सृष्टिधर सिंह की रचना कौन सी है? गुड इवनिंग संगीता, चलो ठीक है, बहुत सही समय पे आई है। <laughs> डोंगल मीन्स वाईफाई बोल रहा है, देखो एक तो। निम्न में से कौन से सृष्टिधर सिंह की रचना है? मानुभूमेक, मानभूमेक, कुरमाली भाषा के तत्व, कपिला मंगल, पाला संगीत। सृष्टिधर सिंह की रचना कौन सी है? मानभूमेक, कुरमाली भाषा के तत्व, कपिला मंगल, पाला संगीत, कौन सा होगा? तो Manbhumekh, A is the right answer. Sir side please, एक, एक exactly I am side here. Kapila Mangal, Kapila Mangal, मान भूमिक, मुझे जहां तक लग रहा है Srishti A is the right answer, A A A, ठीक है, ए, हाँ ए सही है। तो ए मान भूमिक, सृष्टिधर सिंह की रचना क्या है? मान भूमिक, ठीक है। चलिए अगला सवाल ले लीजिए। अगला सवाल क्या है? निम्न से कौन सी पुस्तक धनपत महतो द्वारा लिखित है? थोड़ा सा आगे आते हैं तो अच्छा, हम सर नहीं बन रहे हैं इसलिए बस अपने नन्ही उंगली आराम दे रहे हैं। नहीं नहीं बन रहा है इसलिए। अच्छा, कपिला मंगल प्रसाद जी का है, कपिला मंगल जी का है पक्का? तो चेक करें हैं इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार क्रॉस चेक करेंगे सभी लोग, है ना। हालांकि आंसर में दिया हुआ है। ये सृष्टिधर सिंह की रचना कौन है एक बार क्रॉस चेक कर लेंगे, है ना। कुछ आप लोगों में मानभूमिक भी बोल रहे हैं, कुछ कपिल मंगल भी है। मैं इसको देख लूंगा, अगर ऐसा दिक्कत हो जाएगा तो पक्का देख लूंगा इसको, उसके बाद मैं बताता हूँ, ठीक है। अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है? कौन सी पुस्तक धनपत महतो द्वारा लिखित है? बताओ, बुक करा दीजिए। क्या बुक करा दे? चलिए ठीक है, तो इसलिए क्रॉस चेक सभी लोग कर लीजिएगा। रट लेंगे, नहीं नहीं रटना नहीं है, पढ़ना है। कई बार पढ़ने से हो जाएगा, दो चार बार तो पढ़ना पड़ेगा। एक्चुअली जो जिस लैंग्वेज वाले हैं उसको उस लैंग्वेज के राइटर वाइटर तो याद करने में दिक्कत नहीं होगा, लेकिन बाकी सबको थोड़ा सा मेहनत तो करना ही पड़ेगा। भगवान धनपत महतो जो है, धनपत महतो ये भगवान बिरसा मुंडा पे लिखे हैं किताब। किस पे लिखे हैं? भगवान बिरसा मुंडा पे। अच्छा, ये तो पुरानी कहानियां वाला साहित्यकार का किताब है, यह रिसेंट वाला का मैं एक दिन लेके आऊंगा। रिसेंट वाला का जो लेकर आऊंगा वो दो चार रोज में लेके आ जाऊंगा। रिसेंट वाला पिछले एक साल, एक साल डेढ़ साल में जो ऑथर लिखे हैं ना किताब, वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। ओके, अगला सवाल ले लेते हैं। क्या है अगला सवाल? 29 के बाद 30। सर्वप्रथम किसने देवनागरी लिपि में संथाली प्रवेशिका की रचना की है? हम्म, बिरसा भगवान जी की जय, जय हो। विश्व विश्व मुंडा, बिरसा मुंडा, अच्छा बिरसा मुंडा, चलिए ठीक है। गुड इवनिंग सितेश, बहुत सही समय पे आए हो। अभी भी एक दो क्वेश्चन पूछिए एग्जाम में। अच्छा चलो बढ़िया है। सर आप ऐसा लिख रहे हैं कि पढ़ने में ही नहीं आ रहा है। हम आपको पढ़ने के लिए थोड़ा लिख रहे हैं, हम अपना लिखने के लिए लिख रहे हैं। लिखा पढ़ आपके पढ़ने के लिए तो हम लिख लिख के लाए हैं ऑलरेडी टाइपिंग करवा के। दामोन साहू समीर, दामोन साहू समीर, ठीक है। देवनागरी लिपि में संथाली प्रवेशिका की रचना किसके द्वारा किया गया है? तो दामोन साहू, समीर, है ना, बिल्कुल देवनागरी लिपि में संथाली प्रवेशिका की रचना किया गया है दामोन शाही समीर के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला सवाल, अगला सवाल ले लेते हैं और बढ़ा दे कि छोड़ दे भी, चलिए पांच क्वेश्चन और कर लेते हैं। निधरे आंखी जल आंखी पाते किसकी रचना है? सभी लोग एक बार लाइक कर देंगे, जितने भी बंधु उपस्थित है सभी लोग लाइक कर दो यार, है ना। ये लास्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद एक क्वेश्चन और करेंगे, ठीक है। सभी लोग, निधरे आंखी जल आंखी पाते किसकी रचना है? कौन इस लैंग्वेज को पढ़ रहा है बताओ, कौन बताएगा? निधरे आखी जलाखी पाते ये किस लैंग्वेज में लिखा गया बताओ, जो पढ़ रहा है वो बताना। खुदीराम महतो, देवकी नंदन प्रसाद, भोलानाथ कालिंदी, विपिन बिहारी मुखी, कौन है? क्या बात है भैया, चलो बहुत सही, बहुत सही, टाइपिंग मिस्टेक ही, चलो बड़ी, तो B is the right answer, Devaki Nandan Prasad is the right answer, Devaki Nandan Prasad is the right answer. निधरे आखी जल आखी पाते किसकी रचना है? तो देवकी नंदन प्रसाद जी की रचना है। बहुत सही, निधरे आखी जल आखी, ये नमो से पहली बार परिचय हुआ है। हाँ, बहुत कुछ पहली बार से यहाँ पर जुड़े रहिए, बहुत चीज पहली पहली बार है ना, पहली पहली बार हुआ है सत्रह अठारह नहीं नहीं पच्चीस से छब्बीस सालों में, ऐसा फील होगा। ठीक है। चैतन्य कर्मकार किस भाषा के प्रमुख कवि है? चैतन्य कर्मकार किस भाषा के? ये लास्ट क्वेश्चन है, this is last question for this session. Santhal हो गया क्या? मिक्स करके लाए हैं क्वेश्चन, इसलिए अलग अलग नहीं है, जल्दी बताइए। थर्टी टू का है ना, चैतन्य कर्मकार जो है किस कवि के, किस भाषा के रचना ए भैया इधर इधर आओ, इधर आओ, है ना। चैतन्य कर्मकार जो है किस भाषा के एक प्रमुख कवि है? तो ये है कुरमाली भाषा के कर्मकार। किस भाषा के? तो कुरमाली भाषा के कर्मकार है, समझ रहे हैं? कुर्मा कुरमाली भाषा के, कुरमाली है, कुरमाली है, ठीक है। मुझे पता है ये थोड़ा सा नाम वगैरह याद करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, बहुत सारे राइटर है, उसमें सेलेक्ट करके भी कुछ हम लाएंगे और कुछ जो दो भागों में बांटेंगे, जो है ना फिफ्टी परसेंट जो है ना रिसेंट के जो राइटर है उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे और फिफ्टी परसेंट पुराने भी पढ़ लेंगे। भाषा विज्ञान वाले भाषा वाला जो है ना अलग अलग क्षेत्रीय भाषा उसके तो कुछ कुछ देख लेंगे, ठीक है। बाकी सारी रचना सब कुछ याद करना तो संभव नहीं है, लेकिन पढ़ना है, अभी समय मिल गया तो इसको पढ़ जाओ, ठीक है। इसके साथ मैं ये बताता चलूँ आप लोगों को कि ये है कोड हमारा, इस कोड का प्रयोग करके अगर उलगुलान टू उलगुलान 2.0 जो बैच चालू हो रहा है, समय बढ़ गया है, तो अगर किसी को पेड क्लासेस में पढ़ना है, जो है, जो पेड क्लास होगी उसमें साइंस, Jharkhand स्पेशल और करंट अफेयर, करंट अफेयर और स्टैटिक जीके ये मैं पढ़ाऊंगा। बाकी सारे हमारी टीम है, सभी टीम से आप परिचित है, तो अपने दोस्तों को रिकमेंड जरूर कीजिएगा कि Jharkhand महापैक ले लेने के लिए। और कोई बिहार के अगर किसी पैक को लेना चाहते हैं तो ये कोड जो है ना, कुछ लोगों को ही मिलता है यूनिवर्सल कोड, मतलब अड्डा के कोई भी कोर्स को लेना है तो आप इस कोड का यूज कर सकते हैं। कौन सा कोड? वाई एट जीरो टू। आप लोगों को ऐसे याद हो गया होगा, है ना। ये रीत है, बोलना है तो मैं बताता हूँ कि भाई ज़रूरी भी है, है ना। बहुत ही क्या बोला जाता है, नॉमिनल प्राइस में आप तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाया जा रहा है। डिजिटल क्लासेस, पीडीएफ, है ना, offline classes, online classes, quiz, test, ये सारा कुछ पहुंच रहा है। सर ये जेएसएससी ग्रेजुएट लेवल का क्लास है। हाँ सौरभ पांडे जी, है ना, ठीक है। ऋषभ जी, रवि, चलो बहुत सही है, बहुत सही है। जैसे ग्रेजुएट लेवल का, हाँ सौरभ मैंने आपका जवाब दे दिया। ऑप्शन भी देखिए, हेल्थ, <laughs> अच्छा ठीक है, हेल्थ इज ऑप्शन भी देखिए, ठीक है, बिल्कुल सही है, मैं देखूंगा, टेंशन है। आप लोगों की शुभकामना जब तक है तब तक कुछ नहीं होने वाला, टेंशन ना लीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो क्या आप बीपीएससी एग्जाम में, तो क्या बीपीएससी की एग्जाम नहीं दिए हो उस बार? किसकी बात कर रहे हो? मेरी बात कर रहे हो? अच्छा अच्छा, ओके, थैंक यू। किससे पूछ रहे हैं? चलिए ठीक है, आप लोगों की बात गपशप खत्म हो गई तो ध्यान रखिएगा। फिर मिलते हैं रात्रि में नौ बजे, नौ बजे मिलते हैं साइंस की कक्षा में, नाइन पी एम। साइंस के कुछ महत्वपूर्ण सवाल होंगे हैं एक सेट, और हमारे सेट में जो है ना, सेट में मिनिमम बीस क्वेश्चन और मैक्सिमम तीस क्वेश्चन, मैक्सिमम तो पचास भी हो जाता है। तो ये क्वेश्चन, इतने क्वेश्चन हम लोग करते हैं रोज, और कुछ कॉन्सेप्ट वाली एक पॉइंट करेंगे। मैंने पिछले क्लास से चालू कर दिया, जैसे मैंने बोला था कि एक कोई टॉपिक पे बात करेंगे जो कि क्या होगा, कॉन्सेप्चुअल होगा, दस बारह मिनट उसमें देंगे और बाकी एमसीक्यू करेंगे। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने ग्लैंड्स के, इंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में पढ़ा था। देखते हैं आज क्या पढ़ते हैं, ये सस्पेंस रहेगा। चलिए बाय, ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।